नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel pc beniwal पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ खास लेकर के आया हूं। मेरे वो साथी जिनका कल महाविद्यालय अपने विद्यालय में internship के लिए प्रथम दिन होने वाला है। जी हाँ, जिन साथियों को internship की सूचना मिल चुकी है, जिनको विद्यालय आवंटन हो चुका है, अब वे प्रथम दिन स्कूल में जाते समय किन किन बातों का ध्यान रखेंगे, इस विषय पर मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर के आया हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, जहां पर आपको काफ़ी सारी सूचनाएं शिक्षा जगत से जुड़ी मिल जाएगी। इसके अलावा हम आने वाले समय में आपके लिए अलग अलग विषयों से जुड़ी लेसन प्लान भी लेकर के आने वाले हैं, जो आपको दैनिक पाठ्य योजना में लिखने हैं, तो जिसके लिए आपको Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर आपको सारी सूचना मिलेगी। चलिए अब मैं बात करता हूं आपको स्कूल जाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़, स्कूल ज्वाइन करने से पहले काफ़ी सारे साथी ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक स्कूल ज्वाइन नहीं किया है, तो वो सबसे पहले अपने अलॉटमेंट लेटर की तीन तीन फोटोकॉपी निकलवा लीजिए। जी हाँ, तीन तीन किस लिए? सबसे पहले आपको वो तीन फोटोकॉपी लेकर के अपने महाविद्यालय, अपने कॉलेज में जाना है, जहां से आपके प्राचार्य द्वारा वहां पर विद्यालय की, महाविद्यालय की मोहर और उनके हस्ताक्षर करवाने तीनों पर। एक प्रति महाविद्यालय रखेगा, दूसरी प्रति आपको स्कूल में जमा करवानी है, तीसरी प्रति आप अपने पास में सेफ रखेंगे, जो प्रिंट आउट तीन निकलवाने हैं उनमें से। ठीक है, अब एक आपको कॉलेज से ही रिलीविंग लेटर लेना है, ये दो दो चीज़ हो गई। तीसरी चीज़, आपके पास में आपके आधार कार्ड की फोटोकॉपी होनी चाहिए। चौथी चीज़, आपके पास में आपकी दो फोटो होनी चाहिए। जब आप प्रथम दिन स्कूल में जाएं, आपके पास में ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। ठीक है, अब आपको महाविद्यालय में जाने के बाद में क्या करना है, ये जो आपकी सामग्री है आपको विद्यालय में दे देनी है, ताकि आपका जो internship हेतु विद्यालय है वो ज्वाइन करवाया जा सके। इसके लिए आपको विद्यालय में एक प्रार्थना पत्र भी लिखवाया जा सकता है। प्रार्थना पत्र में क्या लिखना होगा इसके संबंध में अगर मैं बात करूं तो आपको एक सामान्य एप्लीकेशन जैसे लिखते हैं उसी प्रकार से लिखना है। विषय में आपको लिख देना है वहां पर internship हेतु कार्य ग्रहण करवाने बाबत, और आप उसमें अब विषय में आगे इसको जारी रख सकते हैं कि आपको जो प्रथम वर्ष के internship हेतु ये विद्यालय आवंटित हुआ है, विद्यालय का नाम लिख दीजिएगा, अतः internship हेतु कार्य ग्रहण करवाने की कृपा करें, आपकी अति कृपा होगी। इस प्रकार से मैन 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 जो परफॉर्मा था वो बताया है, आपको वो एप्लीकेशन लिख देनी है। अब इसके बाद में आपका जो स्कूल है वो ज्वाइन हो जाएगा। अब ज्वाइन होने के बाद की जो प्रोसेस है वो बड़ी अहम होने वाली है। आखिर आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, आपको ध्यान में रखना है कि जब आप स्कूल में जाएं, पहले दिन आपकी उपयुक्त ड्रेस होनी चाहिए, आपको उपयुक्त पोशाक में जाना है, सबसे अहम बात है। यानी कि आप ज़्यादा ढीले कपड़े ना पहने, ज़्यादा टाइट कपड़े ना पहने। नॉर्मल चीज़ें हैं, सुनने में अजीब लगता है, लेकिन विद्यालय जाते समय इन बातों का ध्यान में रखें।
एक मैं कहूँगा टी शर्ट पहनने से बचें, ठीक है, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो शिक्षक के व्यक्तित्व के अनुरूप नहीं है। आप वहाँ पर शिक्षक बनने जा रहे हैं तो उसके अनुसार आपका व्यवहार भी होना चाहिए, आपकी पोशाक भी होना चाहिए, आपको देख के लगना चाहिए कि ये एक टीचर है, तो उसी के अनुकूल आपको उपयुक्त ड्रेस पहननी है, ठीक है। अब इसके बाद में आपके पास में आपका उपयुक्त एक रजिस्टर होना चाहिए और आपके पास में एक आपका पेन होना चाहिए, ब्लू या रेड, जो भी आपको ठीक लगे, ठीक है। अब इसके बाद में मैं आगे बढ़ूं तो आपको समय से विद्यालय पहुंचना है। प्रथम दिन हो सकता है आप लेट हों, यदि आपने अब तक अपने अलॉटमेंट लेटर पर साइन नहीं करवाए हैं तो कॉलेज जाकर के अलॉटमेंट लेटर पर साइन करवाएं तो आपको देरी हो सकती है। लेकिन जैसे ही आप अलॉटमेंट लेटर पर साइन करवा लेते हैं और विद्यालय के अभी छुट्टी होने में समय है तो आप उससे पहले जाकर के भी आधा अगर दिन शेष है स्कूल का तो भी जाके कार्य ग्रहण उधर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में बाकी जो भी डे हो गया तो उसमें आपको क्या करना है, निर्धारित समय पर ही स्कूल में पहुंचना है। इसके बाद में मैं बात करूं तो घर से पूर्व तैयारी करके जानी है। अब आखिर घर से कैसी तैयारियां करके जानी है इसके बारे में बात करते हैं। आपका जो भी सब्जेक्ट है, आपका जो टीचिंग सब्जेक्ट है, उसके बारे में पहले दिन आपको बेसिक नॉलेज पढ़ के जाना है। जैसा कि आपको पता है इन दिनों अपने जो राजस्थान में जो स्कूल है वो कक्षा आठ जो नौ और दस के लिए ही लग रहे हैं, एक से आठ तक के लिए नहीं है। नौ दस ग्यारह बारह के स्कूल लग रहे हैं, ऐसे में आपको नौ दस क्लास में भेजा जा सकता है। तो आपको वहाँ पर क्या करना है कि नौवीं और दसवीं का बेसिक टॉपिक पढ़ के जाइए। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो कक्षा नौ में आप कोशिका के बारे में बता सकते हैं बच्चों को। जनरल एक बार जनरल पे लेके जाइए अगर आपकी पूर्व तैयारी नहीं है। अगर आपके पास पहले से बुक है तो आप नौवीं दसवीं की बुक के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अदरवाइज आप काफ़ी सारे सोशल मीडिया चलाते हैं, वेबसाइट के जरिए आप डाउनलोड भी कर सकते हैं बुक्स। उसके अकॉर्डिंग अपना टॉपिक प्रिपेयर करके जाइए ताकि आपको पहले दिन घबराहट महसूस ना हो, हेजिटेशन ना हो। अपने घर पे कहीं पे बोर्ड पे या कॉपी में नोट डाउन करके एक बार बोलने की प्रैक्टिस कीजिए किस प्रकार से बोलना है, हेजिटेशन नहीं होगी जिससे कि आपको। अगली मैं बात करूं तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। क्लास में जाते समय अपना कॉन्फिडेंस हाई रखना है, ठीक है, अपनी पिच को हाई रखना है, बच्चों को सुनने में दिक्कत ना हो किसी प्रकार की। निश्चित होकर के केवल अपने लक्ष्य की ओर ध्यान करें, क्योंकि ये जो काम आज आप करने जा रहे हैं, आज से जब आपकी internship पूरी हो जाएगी, तीन वर्ष दो वर्ष बाद में आपको यही काम एक बतौर शिक्षक भी करना है। तो अपने लक्ष्य की ओर ध्यान में रखते हुए, घबराहट को दूर भगाते हुए, बस अपने व्यक्तित्व को ध्यान में रखिए और बच्चों को भविष्य को ध्यान में रखते हुए उचित अपने फुल आत्मविश्वास के साथ आपको क्लास में पढ़ाना है। आगे मैं बात करूं तो विद्यालय से आपको जिस दिन प्रथम दिन आपने लगा लिया उसके बाद में विद्यालय से आप पुस्तकालय से पुस्तक ले लीजिए, जो भी आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट की पुस्तक लेने के बाद में आप जब भी स्कूल में जाएं, स्कूल में जाने से पहले आपको पूर्व तैयारी करके जाना है जो भी आप विषय स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं। पूर्व तैयारी का आपको क्या फ़ायदा होगा कि आपका जो मोरल, जो आपका मोटिवेशन है, सेल्फ मोटिवेशन, वो बढ़ जाएगा, आपको घबराहट नहीं होगी, आपकी पूर्व तैयारी की होगी, आपका टॉपिक पढ़ा हुआ होगा तो आपको एक्सप्लेन करने में ईजी रहेगा। बच्चों के साथ सहज व्यवहार कीजिएगा, अपने शब्दों का चयन महाविद्यालय जब आप विद्यालय में पढ़ा रहे हो तो सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि भावावेश में हम बहुत कुछ बोल जाते हैं जो कि बोलना उचित नहीं होता, तो आप उस पर भी अपना काबू रखिएगा। विद्यालय में जो अन्य वहाँ का स्टाफ है उनके मार्गदर्शन में काम कीजिएगा। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी है जो आपको उनके द्वारा भी सीखने को मिलेगी, काफ़ी सारे बच्चों के द्वारा भी आपको विद्यालय में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब ऐसे में इसके अलावा आपके अगर कोई और सवाल बचते हैं, आपकी कोई दुविधा है कि आखिर हमें ये चीज़ भी बताइए, तो आप उसके लिए आप comment कर सकते हैं। मैं आपके सभी सवालों का जवाब comment बॉक्स में देने की पूरी कोशिश करूँगा। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको internship के दौरान विभिन्न प्रकार की फाइलें और दैनिक पाठ्य योजना, इसके अलावा जो आपका विद्यालय अनुभव पुस्तिका तैयार करनी है, उनके विभिन्न परफॉर्मे हैं, वो मैं इस चैनल पर समय समय के साथ यहाँ पर अपलोड करता रहूँगा, जिससे कि आपको किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और जो आपके साथी हैं जिनको ये परेशानी आ रही है कि प्रथम दिन कैसे internship होनी है, क्या कुछ कैसे कैसे रहेगा, तो आप उन सभी साथियों को हमारी ये वीडियो भेज, ताकि किसी भी साथी को अगर हेल्प पहुंचती है तो इसमें हमारा भी बहुत बड़ा योगदान रहेगा, आपका भी योगदान रहेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक इसी प्रकार की सही और सटीक जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।